कहानी की सुरुवात होती है बिली नाम के एक विजल से जो अपने बेश्ट फ्रेंज सोकराटीज नाम के एक लाइन के साथ मस्ती कर रहा होता है तब ही उसे वहाँ हाइना पूप मिलता है जिसे वह एक छड़ी की मदद से गोल्फ की तरह खेलने लगता है तब ही वहाँ उसकी वाइब बोन ही आती है और उसे कहते है कि वो पानी लाने के लिए जाने वाला था पर वो यहाँ टाइम पास करने में लगा हुआ है वहाँ उस जंगल के कुईन हाथी उनके पास आती है और कहते है कि इस साल उनकी नदियों में पानी नहीं आया है जबकि हर साल तो इस समय तक नदियों में पानी आ जाता था पर पता नहीं इस साल क्या हुआ यहां से सीन सिफ्ट होती है और हम चाल्स नाम की एक चिकेन को दिखते हैं जिसे कुछी देर में उसका सर्फ डिनर में बदलने वाला होता है पर वो किसी तरह से अपने आपको छुड़ा कर वहां से भाग जाता है वो उसकी सिप से बाहर कूद कर एक छोटी से बोट में आ जाता है जहां उसे और भी कुछ एनिमल्स उस बोट पे मिलते हैं उन सारे एन विसानों के कदम नहीं पड़े हैं चाल्स उन सबसे कहता है कि वो उन सब कुछ जगा तक ले जाने में उनकी मदद करेगा इधर सेवेना की क्यूइन सबसे कह रही होती है कि उनके पास खाने का स्टॉक्स भी खतम हो रहा है और पानी के छोटे छोटे तालाब भी लगबग सूख चुके हैं और अगर ऐसे ही हालात रहे तो उन्हें सर्वाइब करना मुस्किल हो जाएगा चाल्स और उसकी टीम भी सेवेना की खोज करते हुए उसके बहुत करीब पहुच चुके थे बिली पानी की तालास में आगे बढ़ रहा था उसे अपनी फैमिली के लिए पा इधर बिली का बेटा जूनियर अपने दोस्तों के सामने अपने डैड की बहुत तारीफ कर रहा था तब ही वो सब देखते हैं कि बिली पानी को लेकर भागता हुआ आ रहा है और उसके पीछे बेफैलो का एक ग्रूप पड़ा हुआ है जूनियर खुस हो जाता है कि उसके इतने मुसीबतों का सामना करते हुए पे उसके लिए पानी लेकर आ रहे हैं पर उन बेफैलो की वज़ा से बिली का सारा पानी बेह जाता है जूनियर के दोस्त उसका मजाक उणाने लगते हैं वो बहुत उदास हो जाता है उसे मनाने के लिए बिली उसके पास जाता है पर और वो कहता है कि उसे किसी से बात नहीं करनी उसे अकेला छोड़ दे बिली अपने दोस सोकराटीज के पास जाता है और कहता है कि उसके साथ पानी की तलास में जाना होगा क्योंकि उसकी फैमली को पानी की जरुरत है और उसे अपने बेटे जूनियर को भी दिखाना है कि वो एक लूजर नहीं है, सोक्रटीज उसे कहता है कि वो कहीं नहीं जाने वाला है क्योंकि वो यहां बहुत खुष है बिली अकेले ही जाने लगता है सोक्रटीज उससे बताता है कि जब तुम रिवर बेट को फॉलो करते हुए आगे बढ़ोगे तब तुम्हें Valley of Dayd को पार करना होगा ये सुनकर बिली बहुत डर जाता है वो उससे पूचता है कि ये Valley of Dayd क्या है सोकरटीज उससे कहता है कि बहुत साल पहले वो उस Valley में गया था वहाँ बहुत ही खतरनाक जानवर रहता है जो वहाँ आने वाले को जिंदा नहीं छोड़ता वो कहता है कि उसे अपनी जान की परवा है इसलिए वो उसके साथ नहीं आ सकता कुछ दिर बाद सोकरटीज देखता है कि बिली अकेला ही चला गया है बिली अपनी तलास में आगे बढ़ने लगता है और कुछ दिर बाद वो वैली के गेट के पास पहुँच जाता है वहाँ उसे कुछ वल्चर्स मिलते हैं जो वैली में जाने से पहले उसे वार्न करते हैं पर फिर भी बिली हिम्मत करके वैली के अंदर चला जाता है वो जगह उसे बहुत ही डरावना लग रहा होता है तभी कुछ दिरबाद उसे कुछ डरावनी आवाज सुनाई देती है वो पीछे देखता है तो खुस हो जाता है क्योंकि सोकरटीस था वहाँ पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है वो लोग जल्दी से भाग कर उस वैली को पार करने लगते हैं पर कुछ दिरबादी बिली को वहाँ एक बड़ा सा काला तेंदुआ दिखाए देता है जो उसकी तरह बढ़ रहा होता है पर अचानक से वो देखता है कि तेंदुआ डर से भागने लगा है वो कुछ समझ नहीं पाता है तबी वो अपने पीछे देखता है वहाँ बड़ा सा एक पोलर बिया था जिसकी डर की वज़ा से वो तेदुवा भागा था सोक्राटीस भी वहाँ आ जाता है वो लोग वहाँ चाल से और उसकी बाके टीम से मिलते हैं रात को वो सब वहीं आराम करते हैं वहाँ सोक्राटीस भी विली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया उस ने उस दिन वहाँ एक अलग ग्रियेचर को दिखा जिसे इंसान कहते हैं सुबह चाल्स अब को उठाता है वो बियर उनसे कहता है कि अब वो और कहीं नहीं जा सकता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ठक चुका है चाल्स अपने दो एनिमल टॉबी और अस्माइली को बिली के साथ पानी ढूंडने के लिए भेजता है और वो उन दोनों टॉटल के साथ बियर के साथ ही रहेगा वो चारों वहाँ से आगे बढ़ जाते हैं और बहुत जल्द वो उस वैली के अंत तक पहुंच जाते हैं उन सबको वहाँ एक बड़ा सा डैम दिखाई देता है उसी डैम की वज़े से उनकी नदियों का पानी रुका हुआ था वो सब छुपते हुए डैम के उपर जाते हैं वहाँ वो देखते हैं कि नदी का सारा पानी यहाँ पे किसी ने कैद करके रखा हुआ है वही डैम के पास एक Eden Paradise नाम का होटेल था जहां आज बहुत से देश के लोग Climate Change की मीटिंग अटेंड करने के लिए आने वाले थे उस होटेल का मालिक वहाँ आये हुए डेलिगेट्स को अपने होटेल में अपना पालतो मंकी टोटो से उनका वेलकम कराता है इधर एक वाटर बोट के सारे वो चारो एनेमल होटल तक पहुँच जाते हैं वो सब होटेल के अंदर जाकर मस्ति करने लगते हैं बिली और सोकराटीस वहाँ के Conference Room में पहुँच जाता है जिसे देखकर वहाँ के सारे लोग बहुत डर जाते हैं वो तुरंत होटल के ओनर को कॉल करते हैं, ओनर वहां का हंटर को आवाज देता है, हंटर अपनी बंदूग लेकर वहां आता है और बिली को सूट करने लगता है, बिली उससे बचने के लिए वहां के पूल में गिर जाता है, पर वो हंटर वहां का एजिक्सन बटन दबा देत पर वहां हों से टोटो बचा लेता है तोटो उन्हें सारे मिल कर उस होटल के कमरे को पूरी तरह से बर्बाद कर देते हैं टोटो उन्हें समझाने आता है कि ऐसा करनी से वो अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं बिली उसे कहता है कि वो लोग यहाँ छूपे नहीं रह सकते क्योंकि उन्हें उनकी फैमिली के लिए पानी लेके जाना है तोटों से कहता है कि उन्हें डैम के flood gates को खोलना होगा जिससे उनकी नदियों में वापस से पानी जाने लगेगा तोटो उन सबको लेकर डैम के मोटर रूम में पहुंचता है बिली फ्लट गेट्स को खोलने की कोसिस करने लगता है तब ही वहाँ वो हंटर आता है और सोकरेटीस को सूट करके बेहुस कर देता है बिली से वहाँ का एक बटन दब जाता है जिसकी वज़ा से फ्लट गेट्स खुलने लगता है और वो भी उसमें गिरकर बहने लगता है और उसमें वहकर वो वहाँ से बाहर निकल जाता है टूबी और असमाइली भी उसके थुरू ही बाहर आ जाते है वो हंटर जल्दी से फ्लट गेट्स को बंद करता है और उन सब को माने के लिए अपनी जीप लेकर उनके पास पहुंचता है वो सब भागने लगते हैं वो अपनी जीप से उनका पीचा कर रहा होता है पर चालस उन दोनों टर्टल की मदद से उसकी जीप को पलड़ देता है सुकराटीस को उन लोगों ने एक पिंजरे में कैद करके रखा हुआ था वो उसे लास विगास के किसी जू को बेचने वाले थे चालस महां के बाकी सभी एनिमल से कहता है कि उसे सेवेना के सभी एनिमल से जाकर बात करनी चाहिए और उन सब को यहां बुला कर इस डैम को तोड़ देना चाहिए वो सब वापस से सेवेना जाते हैं और सारे एनिमल को इकठा करके बताते हैं कि कैसे इंसानों ने उसके जंगल में आने वाले पानी को डैम में कैद करके रखा हुआ है और अगर अभी उन्होंने कुछ नहीं किया तो वो लोग बहुत जल्द खत्म हो जाएंगे और अगले दिन हम बहुत से जानवरों के जंड को डैम की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं पर उनके साथ बैफैलो और राइनो का गुरूप नहीं था क्योंकि वो उनका साथ देने से मना कर देते हैं वो सारे अनिमल डैम के करीब पहुँच चुके थे तब ही वो हंटर एक प्लेन में बैट कर वहां आता है वो उन पर एक मिसाइल दागने वाला होता है पर तब ही वो देखता है कि उसके पीछे टोटो है वो उसे माने लगता है और गलती से बटन दबने की वज़ा से वो मिसाइल वहां के डैम के पाइप के अंदर चली जाती है पर वो फटती नहीं है टोटो किसी तरह उस प्लेन को लैंड करवाता है उस होटेल के मालिक का बेटा माया सोक्राटीज को उसके पिंजरे से आजात कर देता है और इधर चार्ल्स अपने अनिमल्स को डैम पे अटेक करने को कहता है सब अपनी पूरी ताकत के साथ डैम को तोडने की कोसे इसकरने लगते है तब ही वो देखते हैं कि बफैलो और राइनो के टीम उनकी मदद के लिए आई है वो सारे उस डैम को तोडने लगते है डैम अब थोड़ा सा हिलने लगा था पर इतना काफी नहीं था तब ही बिली को वहाँ एक हाइना पूप दिखाई देता है वो तुरंत एक लगडी के डंडे से उसे गोल्फ की तरह ही सौट मारता है और वो सीधा जाकर के डैम के होल में उस मिसाइल को लगती है और वो फट जाती है डैम अब तूटने लगता है उसमें से पानी के फुआरे आने लगती है और फाइनली पूरा डैम तूट जाता है सारे जानवर उसमें बहकर जंगल की तरब जाने लगते हैं सोकराटीस भी बिली के पास आ चुका था और उस दिन के बाद सैवेना में कभी पानी की कमी नहीं हुई सारे जानवर वाँ खुसी खुसी रहने लगे माया और उसके डैड भी ये देखकर खुस थे और इसी के साथ ये मोवी यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज डू लाइक एंड सेर दे वीडियो और प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल और प्रेस देट बेल आइकन कहानी की सुरुवात होती है बिली नाम के एक विजल से जो अपने बेश्ट फ्रेंज सोकराटीज नाम के एक लाइन के साथ मस्ती कर रहा होता है तब ही उसे वहाँ हाइना पूप मिलता है जिसे वह एक छड़ी की मदद से गोल्फ की तरह खेलने लगता है तब ही वहाँ उसकी वाइब बून ही आती है और उसे कहते है कि वह पानी लाने के लिए जाने वाला था पर वो यहाँ टाइम पास करने में लगा हुआ है वहाँ उस जंगल के कुईन हाथी उनके पास आती है और कहते है कि इस साल उनकी नदियों में पानी नहीं आया है जबकि हर साल तो इस समय तक नदियों में पानी आ जाता था पर पता नहीं इस साल क्या हुआ यहां से सीन सिफ्ट होती है और हम चाल्स नाम की एक चिकेन को दिखते हैं जिसे कुछी देर में उसका सर्फ डिनर में बदलने वाला होता है पर वो किसी तरह से अपने आपको छुड़ा कर वहां से भाग जाता है वो उसकी सिप से बाहर कूद कर एक छोटी से बोट में आ जाता है जहां उसे और भी कुछ एनिमल्स उस बोट पे मिलते हैं उन सारे एन इसानों के कदम नहीं पड़े हैं चाल्स उन सबसे कहता है कि वो उन सब को उस जगह तक ले जाने में उनकी मदद करेगा इधर सेवेना की क्यूइन सबसे कहरी होती है कि उनके पास खाने का स्टॉक्स भी खतम हो रहा है और पानी के छोटे छोटे तालाब भी लगबग सू वहीं कुछ दूर पे बफैलो और राइनो का ग्रूप आपस में पहले पानी पीने के लिए लड़ रहे होते हैं उनकी तरब ध्यान ना देते हुए बिली सीधा वहां के तालाब से अपने बॉटल में पानी भने लगता है जब उस पे राइनो और बफैलो की नजर पढ़त पर उन बफैलो की वज़ा से बिली का सारा पानी बैज आता है जूनियर के दोस्त उसका मजाक उणाने लगते हैं वो बहुत उदास हो जाता है उसे मनाने के लिए बिली उसके पास जाता है पर वो बहुत गुस्ते में होता है और वो बिली से कह देता है कि आज से वो उसका पानी की तलास में जाना होगा, क्योंकि उसकी फैंली को पानी की जरुरत है, और उसे अपने बेटे जुनियर को भी दिखाना है, कि वो एक लूजर नहीं है, सुक्रटीज उससे कहता है कि वो कहीं नहीं जाने वाला है, क्योंकि वो यहां बहुत खुष है, बिली अकेले ही जाने लगता है सोकरटीज उससे बताता है कि जब तुम रिवर बेट को फॉलो करते हुए आगे बढ़ोगे तब तुम्हें वैली अपदेद को पार करना होगा ये सुनकर बिली बहुत डर जाता है वो उसे पूचता है कि ये वैली अपदेद क्या है सोकरटीज उससे कहता है कि बहुत साल पहले वो उस वैली में गया था वहाँ बहुत ही खतरनाक जानवर रहता है जो वहाँ आने वाले को जिंदा नहीं छोड़ता वो कहता है कि उसे अपनी जान की परवा है इसलिए वो उसके साथ नहीं आ सकता कुछ दिर बाद सोकरटीज देखता है कि बिली अकेला ही चला गया है बिली अपनी तलास में आगे बढ़ने लगता है और कुछ दिर बाद वो वैली के गेट के पास पहुँच जाता है वहाँ उसे कुछ वल्चर्स मिलते हैं जो वैली में जाने से पहले उसे वार्न करते हैं पर फिर भी बिली हिम्मत करके वैली के अंदर चला जाता है वो जगह उसे बहुत डरावना लग रहा होता है तभी कुछ दिरबाद उसे कुछ डर आवनी आवाज सुनाई देती है वो पीछे देखता है तो खोस हो जाता है क्योंकि सोकरटीस था वहाँ पे उसका डर भी अब बहुत कम हो जाता है वो लोग जल्दी से भाग कर उस वैली को पार करने लगते हैं पर कुछ दिरबादी बिली को वहाँ एक बड़ा सा काला तेंदुआ दिखाए देता है जो उसकी तरह बढ़ रहा होता है पर अचानक से वो देखता है कि तेंदुआ डर से भागने लगा है वो कुछ समझ नहीं पाता है तबी वो अपने पीछे देखता है वहाँ बड़ा सा एक पोलर बिया था जिसकी डर की वज़े से वो तेनुवा भागा था सोक्राटीस भी वहाँ आ जाता है वो लोग वहाँ चाल से और उसकी बाकि टीम से मिलते हैं रात को वो सब वहीं आराम करते हैं वहाँ सोक्राटीस बिली को बताता है कि कई साल पहले वो अपने भाई के साथ इस वैली में आया था पर अचानक से किसी ने उसके भाई को मार दिया उसने उस दिन वहाँ एक अलग क्रियेचर को दिखा जिसे इनसान कहते हैं सुबह चाल सब को उठाता है वो बियर उनसे कहता है कि अब वो और कहीं नहीं जा सकता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा थक चुका है चाल सब ने दो एनिमल टॉबी और असमाईली को बिली के साथ पानी ढूंडने के लिए भेज़ता है और वो उन दोनों टॉटल के साथ बियर के साथ ही रहेगा वो चारों वहां से आगे बढ़ जाते हैं और बहुत जल्द वो उस वैली के अंत तक पहुंच जाते हैं उन सब को वहां एक बड़ा सा डैम दिखाई देता है उसी डैम की वज़े से उनकी नदियों का पानी रुका हुआ था वो सब छुपते हुए डैम के ऊपर जाते हैं वहां वो देखते हैं कि नदी का सारा पानी यहां पे किसी ने कैद करके रखा हुआ है वही डैम के पास एक इडिन पाराडाइज नाम का होटेल था जहां आज बहुत से देश के लोग क्लाइमिट चेंज की मीटिंग अटेंड करने के लिए आने वाले थे उस होटेल का मालिक वहां आये हुए डेलिगेट्स को अपने होटेल में अपना पालतु मंकी टोटो से उनका वेलकम कराता है इधर एक वाटर बोट के सारे वो चारो एनिमल होटल तक पहुँच जाते हैं वो सब होटल के अंदर जाकर मस्ति करने लगते हैं बिली और सोकराटीस वहां के कॉनफरेंस रूम में पहुँच जाता है जिसे देखकर वहां के सारे लोग बहुत डर जाते हैं वो तुरंथ होटल के ओनर को कॉल करते हैं ओनर वहां का हंटर को आवाज देता है हंटर अपनी बंदूग लेकर वहां आता है और बिली को सूट करने लगता है बिली उससे बचने के लिए वहां के पूल में गिर जाता है पर वो हंटर वहां का एजिक्सन बटन दबा देता है जिससे बिली डैम के पाइप से होते हुए बाहर गिर जाता है पर वहां उसे टोटो बचा लेता है टोटो उन सभी एनिमल को हंटर से बचाने के लिए उस होटल के एक रूम में उन्हें छुपा देता है पर वो सारे मिलकर उस होटल के कमरे को पूरी तरह से बरबात कर देते हैं टोटो उन्हें समझाने आता है कि ऐसा करने से वो अपनी जान को खत्रे में डाल रहे हैं बिली उसे कहता है कि वो लोग यहां छुपे नहीं रह सकते क्योंकि उन्हें उनकी फैमली के लिए पानी लेके जाना है टोटो उन्हें से कहता है कि उन्हें डैम के फ्लरट गेट्स को खोलना होगा जिससे उनकी नदियों में वापस से पानी जाने लगेगा टोटो उन्हें सब को लेकर डैम के मोटर रूम में पहुंचता है बाहर आ जाते हैं वो हंटर जल्दी से फ्लाट गेट को बंद करता है और उन सब को माने के लिए अपनी जीप लेकर उनके पास पहुंचता है वो सब भागने लगते हैं वो अपनी जीप से उनका पीछा कर रहा होता है पर चाल्स उन दोनों टर्टल की मदद से उसकी जीप को पलड़ देता है सुकराटीस को उन लोगों ने एक पिंजरे में कैद करके रखा हुआ था वो उसे लास विगास के किसी जू को बेचने वाले थे चाल्स महां के बाकी सबी एनिमल से कहता है कि उसे सेवेना के सबी एनिमल से बहुत से जानवरों के जूंड को डैम की तरफ बढ़ते हुए देखते हैं पर उनके साथ बेफैलो और राइनो का गुरूप नहीं था क्योंकि वो उनका साथ देने से मना कर देते हैं वो सारे एनिमल डैम के करीब पहुँच चुके थे तब ही वो हंटर एक प्लेन में बैट कर वहाँ आता है वो उन पर एक मिसाइल दागने वाला होता है पर तब ही वो देखता है कि उसके पीछे टोटो है वो उसे माने लगता है और गलती से बटन दबने की वज़़े से वो मिसाइल वहाँ के डैम के पाइप के अंदर चली जाती है पर वो फटती नहीं है तोटो किसी तरह उस प्लेन को लैंड करवाता है उस होटेल के मालिक का बेटा माया सुक्राटीज को उसके पिंजरे से आजाद कर देता है और इधर चाल्स अपने अनिमल्स को डैम पे अटेक करने को कहता है सब अपनी पूरी ताकत के साथ डैम को तोडने की कोसेश करने लगते है तब ही वो देखते हैं कि बफैलो और राइनो की टीम उनकी मदद के लिए आई है वो सारे उस डैम को तोडने लगते है डैम अब धोड़ा सा हिलने लगा था पर इतना काफी नहीं था तब ही बिली को वहाँ एक हाइना पूप दिखाई देता है वो तुरंत एक लगड़ी के डंडे से उसे गोल्फ की तरह ही सौट मारता है और वो सीधा जाकर के डैम के होल में उस मिसाइल को लगती है और वो फट जाती है डैम अब तूटने लगता है उसमें से पानी के फुवारे आने लगती है और फाइनली पूरा डैम तूट जाता है सारे जानवर उसमें बहकर जंगल की तरब जाने लगते हैं subscribe to my channel and press that bell icon